जैसे राम गाईज, वेलकम बैक टो माई यूट्यूब चैनल वीद अन्यूब वीडियो आज के दिन की शुरुवाद होई सुबा सवा पाँच बजे सबसे पहले उठते पिये गिलास गरम पाणी फिर उसके बाद खाए रात को भी गोई ड्राइफ रूट्स फिर 5.41 से किया पढ़ना शुरू सबसे पहले लगाए तीन सेट डियाई के प्रिलिम्स लेवल की उसके बाद तीन सेट सेटिंग अरेंजमेंट के मेंस लेवल की और चार सेट लगाए थे पजल के मेंस लेवल की इन में जो एक येवाड़ी पजल थी वो मैंने खुद से मनाई मेरे पास खुद से भी निवाणी और फिर मैंने बोक में सलूशन में से देखी तो मेरे सलूशन में से भी येवाड़ी डियाई बिल्कुल भी समझ में नहीं आई थी स्वरी डियाई नी पजल येवाड़ी पजल है वो और इनको करने में मेरे को लगी थे अप्रोक्स टू आर फिर उसके बाद मैंने किया पांच मिनट प्राणायाम और प्राणायाम करने के बाद 12 राउंड्स आप सोरे नमस्कार के लगाए फिर मैंने साड़े गयाना से पढ़ना शूरू किया आज थोड़े लेटीस लिए किया था फिकास मेरी तवियत खराब हो रही थी आज मैंने चार मई के करन्ट अफेर की पीडियाफ रेड करी फिर उसके बाद 3 मई की करन्ट अफेर की पीडियाफ पर बेच्ट मॉक टेस्ट जिसमें मेरे स्कोर था 17.75 इसमें एक कॉस्चन मैंने स्किप किया था और एक कॉस्चन मेरे से गलतो गया था करन्ट अफेर मैं करती हूँ समार्ट केड़ा की सी ए मॉक डिल से and if you want to purchase then link is in the description box करंट फियर करने के बाद फिर मैंने लंच किया और थोड़े देर रेश्ट किया था फिर उसके बाद मैंने निमीशा मैम से आज के एडिटोरियल के क्लास देखी फिर उसके बाद मैंने आरारवी क्लरप्री का एक मॉक अटेंप्ट किया मोक में स्कोर है गाइज मेरा 67.75 रीजनिंग में 39 किये थे एक कोशिन मेरा गल तो गया और एक में मेरे को डाउट था तो मैंने स्किप किया था और क्वांट में 30 की 30 ठीक है और जो मेरे 10-11 कोशिन चुट गी थे वो भी मैंने प्रैक्टिस कर लिया मोक देने के बाद फिर मैंने 25 मिनिट्स का एक ब्रेक लिया था उसके बाद मैंने निमीशा मैम के प्रफेक्शन 4.0 के बैच से पहरे जंबल की फर्स्ट कलास देखी फिर शाम कगई थी मैं इवनिंग बॉक पे और आज की इवनिंग कव्यों कुछ ऐसा था और आज मेरे साथ में कॉक्र पैप से भी आयुए थी एक बंद के बाद आई थी यही कुछ था जो मैंने आज किया और आज के मेरे टोटल स्ट्रडी हार्स थे सेवन आज झाल